Hello everyone, you are welcome to Best Notes Tutorials again, and today we will be talking about Thomas Hardy. आज हम जो बात करेंगे Thomas Hardy की ऑल नॉवेल्स को कवर करने की कोशिश करेंगे, उनकी जो समरी है उस पर बात करेंगे और जो कैरेक्टर्स हैं, पब्लिकेशन डेट्स हैं, ये सभी हम बात करने वाले हैं। तो आप बने रहिए एक घंटे। ये वीडियो जो है वो काफ़ी लंबी हो जाती है क्योंकि पूरा राइटर कवर करना होता है। ऑलराइट, इंपॉर्टेंट चीज़ें कवर करनी होती है। जो स्टोरी लाइन है वो अगर आप उसे याद नहीं रखेंगे तो आपको वर्क के साथ की जो कैरेक्टर्स हैं वो याद नहीं रहेंगे। तो स्टोरीज़ को आप बड़े ध्यान से सुनिए, अपना एक रफ नोटबुक लेके अपने पास रखिए, तैयार रहिए। जब भी आप वीडियोस को ऑन करते हैं तो नोटबुक और पेन के साथ ज़रूर बैठिए, आ, क्योंकि ये जो पूरी पीडीएफ है मैं आपको बता दूं कि काफ़ी चार से पाँच घंटे तो इस पूरे पीडीएफ को बनाने में लग जाते हैं। ऑलराइट, और उसके बाद अगर रिटेंशन नहीं आता या ऐसा लगता है कि बच्चे नहीं देख रहे हैं, ऑलराइट, जो एस्पायरेंट्स हैं वो नहीं देख रहे हैं, तो आ, अच्छा फील नहीं होता। इसलिए ये जो पूरी मेहनत है इसका आपको पूरा फ़ायदा मिले तो आप पूरी देखिए, ठीक है। चलिए अब बिना देरी के शुरू करते हैं। तो यहाँ से आप लोगों का शुरू होता है ये आज का सेशन कि जो ऑल नॉवेल्स हैं, पहले ये वाले नॉवेल्स हम सभी डिस्कस करने वाले हैं। The mayor of Casterbridge, actually जो ये ऑल नॉवेल्स लिखा हुआ है, ये टाइटल्स हम कह सकते हैं, इसको नॉवेल्स कह सकते हैं क्योंकि इसमें सारी नॉवल तो नहीं है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट नॉवेल्स हैं वो मैंने कवर की है। तो पहला जो है वो है आपका मेयर ऑफ कैस्टरब्रिज, दूसरा है Jude the Obscure, Desperate Remedies, Under the Greenwood Tree, Far from Madding Crowd and the Poor Man and the Lady. Okay, इतना हम इसमें कवर करेंगे। तो यहाँ से शुरू होता है the mayor of Casterbridge. Subtitle जरूर याद कीजिए क्योंकि सबटाइटल से एक या दो क्वेश्चन जरूर आते हैं, ठीक है। पब्लिकेशन डेट से जरूर आएंगे ना। तो ये सारी चीज़ें आप अपनी अलग अलग लिस्ट बनाइए, अलग अलग पेजेस में रोज़ के वीडियोस देखने के बाद अलग अलग पेजेस में लिस्ट बनाइए। तो पहला है आपका the life and death of a man of character, ये आपका the mayor of Casterbridge का सब टाइटल है। उसके बाद आते हैं कि इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स पे। The life and death of a man of character is an 1886 novel by the English author Thomas Hardy, और uh, ये हार्डीज वेसेक्स नॉवल का पार्ट है। वेसेक्स के बारे में बात करें तो वेसेक्स एक ऐसा प्लेस है, ये इमेजिनरी प्लेस है जो Thomas Hardy ने अपने माइंड में क्रिएट किया है। ऑलराइट, तो उन्होंने जितनी भी नॉवेल्स लिखी हैं उन्हें वेसेक्स नॉवेल्स कहा जाता है। मीन्स उस नॉवल का जो बैकग्राउंड होगा वो वेसेक्स होगा, मीन्स उस जगह पर वो सेट होगा, ठीक है। तो याद रखिए कि ये आपकी एक वेसेक्स नॉवल है। ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि वेसेक्स नॉवल कौन कौन सी है। It's set in a fictional rural England, ये फिक्शनल है, इमेजिनरी है। Now with Casterbridge standing in Dorchester in Dorset, where the Author spent his youth. It was first published as weekly serialization from January 1886. तो 1886 से ये क्या हुई थी, एक सीरियल की तरह आ, ये पब्लिश हुई थी। The novel is considered to be Hardy's masterpiece और इसे हार्डी का मास्टरपीस माना जाता है, बेस्ट वर्क्स में से एक माना जाता है। At a country fair near Casterbridge Wessex, Michael Henchard. अब यहाँ से शुरू होती है स्टोरी। तो जो माइकल हैंचर्ड है वो उस, उसकी ये स्टोरी है, उसके बारे में हम बात करेंगे, कैरेक्टर्स को देखते हैं। जो माइकल हैंचार्ड है वो 21 साल का है, वो एक हेट रूसर है, ठीक है, ये जो हम कहें भूसा बनाने वाले हैं। Argues with his wife Suzanne, वो अपनी सुजैन अपनी वाइफ से आर्ग्यू करता है, उसके साथ झगड़ता है और बाद में उसे बेच भी देता है। इस तरह से अभी देखते हैं, आगे चलते हैं। Drunk on rum laced furmity, उसने पी रखी है और वो अपनी वाइफ का ऑक्शन कर देता है, ओके, बोली लगा देता है। Along with their baby daughter Elizabeth Jane to Richard Newson, तो उसने अपनी जो बेटी है उसका भी ऑक्शन कर दिया है, रिचर्ड न्यूसन को उसने बेच दिया है। जो हैंचार्ड है उसने अपनी वाइफ और बेटी को किसके किसके साथ बेचा है, रिचर्ड न्यूसन को, a passing seller for five guineas, five guineas के लिए बेच दिया। A sober and remorseful the next day he is too late to locate his family. अब उसको वो जब उसका नशा उतरता है तो सोबर हो जाता है, ठीक है। ये वर्ड्स भी मैं हिंदी में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये वर्ड आपके वोकेबलरी को भी इंक्रीज करेंगे, तो इन वर्ड्स को भी आप बड़े ध्यान से सुनिए। तो सोबर मीन्स होता है जब नशे से आदमी उतर जाता है, ओके, उसे हम रिमोर्सफुल, रिमोर्स होता है आपका रिपेंट, जब आदमी क्या करना चाह रहा है, रिपेंट करना चाह रहा है और पश्चाताप करना चाह रहा है। ऑलराइट, सो रिपेंटफुल हो जाता है next day and he is too low too late to locate his family, वो अपनी फैमिली को लोकेट नहीं कर पाता, ढूंढ नहीं पाता। He vows not to touch liquor again for twenty one years, वो 21 साल के लिए शपथ ले लेता है, ठीक है, कि वो 21 साल तक अब पिएगा नहीं। Believing the auction to be legally binding, Suzanne lives as Newson's wife for 18 years. और जो सुजैन है अब वो न्यूसन की वाइफ बन चुकी है, 18 साल उसे हो जाते हैं। After Newson is lost at sea, Suzanne, lacking any means of support, decide to seek out Henchard again, taking her daughter with her. अब क्या होता है कि जो न्यूसन है वो 18 साल बाद मर गया है, ठीक है। तो ये जो कैरेक्टर है, न्यूसन हो गया, जेन हो गई, सुजैन हो गया, हैंचार्ड हो गया, ये आप बार बार ध्यान से सुनिए। तो हैंचार्ड क्या करता है, जो सुजैन है जब उसका जो नया पति था न्यूसन वो मर गया तो वो फिर से सोचती है चलो हैंचार्ड के पास चलते हैं। Suzanne has told Elizabeth Jane little about Henchard, और जो सुजैन है उसने अपनी बेटी को थोड़ा बहुत ही बताया है किसके बारे में, उसके बाप के बारे में। उसके पापा का नाम क्या है, Henchard. Alright, the young woman knows only that he is a relation by marriage.
Uh, Suzanne discovers that Henchard has become a very successful hay and grain merchant, mayor of Casterbridge. अब वो क्या बन गया है? मेयर ऑफ कैस्टरब्रिज बन चुका है। वो बहुत ही successful hay and grain merchant है, जो कौन है? हेंचर्ड है। Okay, known for his staunch sobriety, he has avoided explaining how he lost his wife, allowing people to assume he is a widower. तो वो लोगों को ये नहीं बताता था कि उसकी जो वाइफ है वो किस तरह से गई थी, क्योंकि उसने क्या किया था, उसको बेच दिया था, आ, पीकर। ओके, तो अब वो क्या है कि लोग उसे सोचते हैं कि वो एक विडोवर है। When, uh, the couple is re-, reunited, Henchard proposes remarrying Suzanne after a sham courtship. अब क्या होता है, हैंचर्ड जो है वो, अ, दोबारा उसे प्रपोज करता है शादी करने के लिए और एक शैम कोर्टशिप कर देता है। शैम कोर्टशिप क्या होती है? एक्चुअली शैम मैरिज होती है। This is just for sexual, uh, things. Okay, तो उन्होंने शैम कोर्टशिप में शादी कर ली है। This is, this in his view being the simplest and most discreet way to remedy matters and to prevent Elizabeth being learning of their disgrace. अब यहाँ पर क्या है, उन्होंने ये जो शैम कोर्टशिप की है, मीन्स एक शादी, uh, just for, uh, you know sexual relationship, ये सिर्फ इसलिए किया है उन्होंने कि जो एलिजाबेथ जेन है, जो उसकी बेटी है, उसको उनके बारे में पुरानी स्टोरी ना पता चले कि उसके जो फादर है उन्होंने बेच दिया था। To the, to do this, however, he is forced to break off an engagement with woman named Lucetta Templeman. तो जो लूसिटा टेम्पलमैन है उसके साथ उसकी एंगेजमेंट हो रखी थी हैंचार्ड की, लेकिन फिर क्या होता है, जब वो वापस आ जाती है, उसकी वाइफ, आ, सुजैन वापस आ जाती है, तो लूसिटा से क्या कर लेता है, ब्रेक, आ, ब्रेकअप कर लेता है, तो ब्रेक ऑफ हो जाता है उनका। यहाँ पे जो नया हम कैरेक्टर की बात करें तो एक डोनाल्ड, अ, फारफ्रे है। तो डोनाल्ड फारफ्रे एक, अ, एनर्जेटिक स्कॉटमैन है जो उधर से चल रहा जा रहा होता है कैस्टर ब्रिज के नज़दीक से, तो वो हैंचर्ड को कुछ सजेशंस देता है। Henchard takes a liking to the man, persuades him not to emigrate and hires him as his confectioner. अब उसको कॉन्फेक्टर बना देता है, अपने यहाँ जॉब दे देता है, क्योंकि वो कहाँ से आया है, स्कॉटलैंड से आया है। आ, rudely turning away a man named Job to whom he had already offered the job. अब यहाँ पे क्या होता है कि उसने ये जॉब पहले से किसी और को दी होती है, उसका नाम है जॉब। ओके, जॉब को ही जॉब दी है। ऑलराइट, लेकिन क्या होता है कि जैसे ही उसे डोनाल्ड, अ, फारफ्रे मिलता है तो वो उसको वो जॉब दे देता है। Uh, Farfrae is extremely successful in the role and increasingly outshines his employer. और जो फारफ्रे है वो बिल्कुल काफ़ी सक्सेसफुल हो जाता है अपने, अ, जो एम्प्लॉयर है हैंचार्ड है उसकी तरह। When he catches the eye of Elizabeth Jane जैसे ही उसको एक दिन एलिजाबेथ जेन से मिलता है, वो उसको देखता है तो हैंचर्ड उसको डिसमिस कर देता है। And Farfrae sets him himself up as the independent merchant. और यहाँ पर जो फारफ्रे है वो खुद को क्या कर लेता है, एक इंडिपेंडेंट बना लेता है, वो खुद भी एक मर्चेंट बन जाता है हैंचार्ड की तरह। Farfrae conducts himself with scrupulous honesty, वो बहुत ज़्यादा ऑनेस्ट होता है। But Henchard is so determined to ruin his rival that he makes risky business decisions that prove disastrous. और जो हैंचर्ड है वो अब फारफ्रे को फारफ्रे को बर्बाद करना चाहता है और वो बहुत सारे रिस्की अपने क्या करता है, बिजनेस में डिसीजंस लेता है, जिसकी वजह से उसका बिजनेस बर्बाद हो जाता है। Suzanne falls ill and dies shortly, और जो सुजैन है वो बीमार होती है और कुछ दिनों बाद उसकी डेथ हो जाती है। Leaving Henchard a letter to be open on the death day of Elizabeth Jane's wedding. अब जो हैंचर्ड है उसके लिए उसने एक लेटर छोड़ के गई है और उसको कहा है उसने कि जब एलिजाबेथ जेन उनकी बेटी की शादी होगी उसी दिन खोलना उस लेटर को। Henchard reads the letter which is not properly sealed and learns that Elizabeth Jane is not in fact his daughter. उसको जैसे वो लेटर खोलता है हैंचर्ड उसको खोल लेता है क्योंकि वो जो लेटर था वो प्रॉपरली क्या नहीं था, सील नहीं था, तो उसे पता चलता है कि जो डॉटर है वो न्यूसेंस की डॉटर है, ठीक है। His Elizabeth Jane having died as an infant, और जो उसकी बेटी थी एलिजाबेथ जेन वो तो पहले ही मर चुकी थी। Henchard's new knowledge causes him behave coldly towards the second Elizabeth Jane. और अब इस बात से क्या हो गया है, जो हैंचर्ड है वो अब उसका जो बिहेव है वो बहुत कोल्ड हो गया है, किसकी तरफ, एलिजाबेथ जेन उनकी जो बेटी है उसकी तरफ। Elizabeth Jane accepts a position as companion to Lucetta, और जो एलिजाबेथ है वो अपना जो लूसिटा थी पिछली जिसके साथ उसकी एंगेजमेंट हुई थी उसकी कंपेनियन बन जाती है। A newcomer unaware that she had had a relationship with Henchard. अब लूस जो एलिजाबेथ जेन है उसे नहीं पता होता कि जो लूसिटा है इससे हैंचर्ड की क्या थी, पहले से रिलेशनशिप थी, जिससे उस वो सोशली काफ़ी रियून होती है, उसकी सोशल इमेज बर्बाद होती है। Now wealthy after receiving an inheritance from her aunt and learning that Henchard's wife had died, Lucetta has come to Casterbridge to marry him. जैसे ही लूसिटा को पता चलता है कि अब सुजैन की डेथ हो चुकी है, वो कैस्टरब्रिज दोबारा आ गई है। तो आपको कैरेक्टर्स याद हो रहे होंगे, लूसिटा है, सुजैन है, एलिजाबेथ जेन है, हैंचर्ड है, ये कैरेक्टर्स आपको याद रखने हैं, इनकी लिस्ट बनाते हुए चलनी है। हाउएवर ऑन मीटिंग फारफ्रे, हाँ ये भी कैरेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, she becomes attracted to him and he to her. अब जैसे ही वहाँ पर आती है तो उसे कौन मिल जाता है, बीच में फारफ्रे मिल जाता है। Henchard's financial difficulties persuade him that he should marry Lucetta quickly. और हैंचर्ड की जो फाइनेंशियल डिफ़िकल्टीज़ हैं उससे उसे लूसिटा को जल्दी शादी कर लेनी चाहिए। But she is in love with Farfrae now, लेकिन अब उसको किससे, फारफ्रे से प्यार हो गया है क्योंकि अब वो बहुत ही रिच आदमी है। They run away one weekend to get married, not telling Henchard until after the fact. अब जो है उसने शादी कर ली किससे, फारफ्रे से। Henchard's credit collapse and he goes bankrupt. अब जो हैंचर्ड है वो बैंकरप्ट हो गया है, उसके पास अब कोई पैसा नहीं रहा। Farfrae buys Henchard's old business and tries to help Henchard by employing him as a journeyman. अब जो हैंचर्ड है वो हेल्प, उसकी हेल्प करता है कौन, Farfrae. Lucetta ask Henchard to return her old love letters and Henchard ask Job to take them to her. और जो लूसिटा है वो कहती कि हैंचर्ड को कि आ, तुम एक काम करो कि जो मेरे पिछले जो लव लेटर्स थे उनको वापस दे देना। और जो हैंचर्ड है वो जॉब को, जिसको कि उसने पहले जॉब पे रखने के लिए मना किया था, फिर जॉब से निकाल दिया था, वो जॉब को पैस, आ, वो उसको लव लेटर्स देता है और कहता है कि जाके लूसिटा को दे दो। Job, who still bears a grudge for the having been cheated out of the position of the factor, opens the letter and reads them out loud in at an inn. वो एक इन, एक होटल में जाता है और वहाँ पे बहुत ज़ोर ज़ोर से उन लेटर्स को पढ़ देता है, क्योंकि वो पहले से ही गुस्सा है किससे, हैंचर्ड से, क्योंकि हैंचर्ड ने उसको क्या कर लिया था, जॉब से निकाल दिया था। Some of the towns people publicly shame Henchard and Lucetta, creating effigies of them in Skimpton Ride. अब यहाँ पर क्या होता है कि जब लोगों को ये चीज़ पता चलती है तो हैंचर्ड और लूसिटा को ना कि इफिगीज बनाते हैं, ऑलराइट, और उनके लिए बुरा भला कहते हैं। Lucetta, Lucetta is so devastated by the spectacle that she collapses, has a miscarriage and dies. अब जो लूसिटा है, जब उसको ये सारा, सारी पब्लिक जब ये सब कर रही होती है उन दोनों के लिए, तो वो इस स्पेक्टिकल से, दृश्य से क्या होती है, कोलैप्स हो जाती है और वहीं पे ये मिसकैरेज उसे होता है और वो मर जाती है। The next day Newson, who it transpires was not lost at sea, arrives at Henchard's door asking about his daughter. अब जो न्यूसन था वो वापस आ जाता है, okay, and then he ask Henchard about his daughter. अब वो पूछता है कि उसकी बेटी कहाँ है। Henchard, who has come to value her kindness to him, is afraid of losing her companionship and tells Newson is dead. Uh, Newson she is dead. तो वो न्यूसन को क्या बोलता है, वो कहता है कि वो डरता है कि कहीं ये उसकी बेटी को लेके ना चला जाए, इसलिए वो कह देता है उसको कि जो उसकी बेटी है जेन है, एलिजाबेथ जेन, वो मर चुकी है। Newson leaves in sorrow, Newson जो है वो बहुत दुखी होता है और चला जाता है। After twenty years, twenty one years, अब ट्वेंटी वन ईयर्स में उसने क्या सोचा था कि मैं आ, जो लिक्वर है, शराब है, उसे नहीं पीऊंगा। हैंचर्ड्स वो ऑफ एब्स्टिनेंस, जो एब्स्टिनेंस के लिए उसने शपथ ली थी, आ, वो एक्सपायर हो गई है। And he starts drinking again, और वो दोबारा से क्या करना, पीना शुरू कर देता है। Eventually discovering that he has been lied to, बाद में उसे पता चलता है कि आ, उसने आ, झूठ बोला है। न्यूसन को ये बात पता चलती है, ठीक है, कि उसने झूठ बोला है, हैंचर्ड ने झूठ बोला है, और न्यूसन वापस आता है। Henchard disappears rather than endure a confrontation, जो हैंचर्ड वो इस बात को जब उसे पता चलता है कि न्यूसन आ चुका है तो वहाँ से चला जाता है। On the day of Elizabeth Jane's wedding to Farfrae, अब जो फारफ्रे है उससे एलिजाबेथ जेन की क्या हो रही है, शादी हो रही है। He comes back timidly seeking a reconciliation, she rebuffs him and he departs for good. और जो न्यूसन है वो वापस आता है और अपनी बेटी से मिलता है, लेकिन उसकी बेटी उसे रिबफ करती है, डांटती है, वो वापस चला जाता है। Later regretting her coldness, she and Farfrae set out to find him. बाद में जेन को लगता है कि उसने ये चीज़ गलत की, तो फिर से रिग्रेट करती है और वो फिर वो और फारफ्रे दोनों के दोनों ढूंढने चले जाते हैं। किसको? न्यूसन को। They arrive too late and learn that she had died alone, he had died alone. और बाद में उन्हें पता चलता है कि जो न्यूसन है वो दुखी हो जाता है और वो मर जाता है। They also find his last written statement, his dying wish to be forgotten. और uh, उसकी जो डाइंग विश है वो ये है कि उसे भूल भुला दिया जाए। प्रिंसिपल कैरेक्टर्स की बात कर लेते हैं। इसमें माइकल हैंचर्ड हमने देखा, वो हेट रूस्टर है, वो becomes mayor of Casterbridge. Suzanne थी, मुझे ऐसा विश्वास है कि आप लोगों को ये स्टोरी सुनते सुनते ही आपको कैरेक्टर्स के नाम याद हो चुके होंगे। सुजैन हैंचर्ड जो है, न्यूसन वाइफ ऑफ हैंचर्ड, अब वो न्यूसन की भी वाइफ बनती है बाद में, okay, and sold to Newson. Newson, Richard Newson seller purchases Suzanne and lives with her for many years as her de facto de facto husband. वो उसका डिफेक्टो हस्बैंड है। एलिजाबेथ जेन जो है वो daughter of Suzanne by Henchard, dies an as an infant. और जो दूसरी है जेन, ओके, तो वो बाद में शादी कर लेती है फारफ्रे से।
नेक्स्ट जो है वो है आपकी Elizabeth Jane, daughter of Susan by Newson, marries Farfrae. Donald Farfrae becomes mayor of Casterbridge after Henchard. Henchard के बाद वो मेयर ऑफ कैस्टरब्रिज बनता है। आ, उसे रोक दिया जाता है, वो एक स्कॉटिश आदमी है। Lucetta Templeman le Sueur, native of Jersey, who has an affair with Henchard, marries Farfrae. Lucetta Temple, Lucetta Templeman के बारे में हमने देख लिया था। जोशुआ शॉप जॉब जो है sometimes manager with grudge against Henchard, जिसको कि हैंचर्ड ने पहले जॉब देने के लिए बोला था, फिर वो उसे मना कर देता है, फिर वो लास्ट में हैंचर्ड से बदला ले लेता है उसके लव लेटर्स लूसिटा के साथ जो है एक होटल में पढ़ के। Jude the Obscure, Jude the Obscure के बारे में अब हम पढ़ेंगे, फिर से इसकी स्टोरी देखेंगे, समरी देखेंगे और इसके कैरेक्टर्स देखेंगे। Jude the Obscure is a novel by Thomas Hardy which begins as magazine serial in 1894. तो ये 1894 में मैगजीन सीरियल की तरह यूज हुई थी, पब्लिश हुई थी और first published in a book form in 95, और 95 में एक बुक की तरह ये पब्लिश हुई थी, मीन्स एक बुक बन गई थी। पहले इसे सीरियल की तरह यूज़ किया गया और बाद में ये एक बुक की तरह पब्लिश हुई थी। It's Hardy's last completed novel. तो इसके बारे में ये फैक्टर याद रखिए कि ये आपकी लास्ट कंप्लीटेड नॉवेल है by the writer. Its protagonist, उसकी जो प्रोटैगनिस्ट है, हीरोइन है, वो है Jude Fawley, a working class young man. Jude Fawley है वो इसका प्रोटैगनिस्ट है। स्टोन, स्टोन मेसन, ये क्या है आपका जूड फाउले, ये एक, uh, इसका हीरो है और, uh, ये एक स्टोन मेसन है। स्टोन मेसन मीन्स स्टोन से चीज़ें बनाता है। Who dreams of becoming a scholar, अब वो सोचता है, उसका एक ड्रीम है कि वो एक स्कॉलर बनेगा, एक विद्वान बनेगा। The other main character is his cousin Sue Bridehead, who is also his central love interest. The novel is concerned in particularly with issue of class, education, religion, morality and marriage. और जो ये नॉवल है ये किस चीज़ के बारे में है, इसमें क्लास के बारे में है और सोसाइटी में जो डिफरेंट क्लासेस होती हैं, upper class, lower class, middle class like, and education के बारे में, रिलीजन, मॉरलिटी और मैरिज के बारे में। चलिए अब इसकी समरी देखते हैं। The novel tells the story of Jude Fawley. ये जूड फाउले की स्टोरी है and he lives in a village of southern England, part of Hardy's fictional county of Wessex. ये भी वेसेक्स नॉवल में काउंट होती है, वेसेक्स के बारे में ऑलरेडी बता चुका हूँ। Who yearns to be a scholar at Christminster, a city modelled on Oxford. एक क्रिस्ट मिनिस्टर है एक जगह और ये सिटी है जो कि ऑक्सफोर्ड की तरह बनाई गई है।
As a youth Jude teaches himself classical Greek and Latin. जो जूड है वो क्या सीखता है? क्लासिकल ग्रीक और लैटिन दोनों सीखता है। इन हिज स्पेयर टाइम, खाली टाइम में। While working first in his great aunt's bakery with the hope of entering university, वो अपनी आंटी की बेकरी में भी काम करता है कि जिससे कि वो यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले पाए। But before he can try to do this, uh, the knife, Jude is seduced by Arabella Donn. अब जो नाइफ जूड है, जो सिंपल सी जूड उसकी सिस्टर है, उसको सिड्यूस किया जाता है एराबेला डॉन के साथ। A rather coarse, morally lax and superficial local girl who traps him into marriage by pretending to be pregnant. और जो जूड है उसको क्या किया जाता है कि जो एक एराबेला डॉन है वो उसके साथ रिलेशनशिप में आती है, फिर उसको इस चीज़ में ट्रैप करती है कि she is pregnant, उसे कहती है कि वो प्रेग्नेंट है। Alright, the marriage is a failure. अब जब उनकी मैरिज होती है वो भी एक फेलियर होती है। And Arabella leaves Jude and जो एराबेला है वो जूड को छोड़ देती है। And later immigrates to Australia, और वो चली जाती है Australia, where she enters into bigamous marriage में। By this time Jude has abandoned his classical studies, और जो जूड है वो अब अपना जो क्लासिकल स्टडीज़ है वो भी उसने छोड़ दी है। After Arabella leaves him, Jude moves to Christminster and supports himself as a mason. अब वो बाद में क्या बन जाता है, मेसन बन जाता है। वाइल स्टडिंग अलोन, अब वो क्रिस्टमिनिस्टर चला गया। क्रिस्टमिनिस्टर कौन सी है सिटी जो कि ऑक्सफोर्ड की जैसी बनाई गई है। Hoping to be able to enter the university later, वो चाहता है कि वो यूनिवर्सिटी में चला जाए। There he meets and fall in love with his free spirited cousin Sue Bridehead. अब वो वहाँ जाके जाता है तो अपनी कजिन के साथ उसे प्यार हो जाता है, उसका नाम है सू ब्राइड हेड। तो ये भी आपकी क्या है, इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है इसमें। But shortly after this, Jude introduces Sue to his former school teacher, Mr. Phillotson. Phillotson. तो बाद में उससे उसका जो इंट्रोडक्शन है वो इस कैरेक्टर के साथ में होता है, मिस्टर फिलॉटसन के साथ, whom she eventually is persuaded to marry, और वो बाद में उससे मैरिज कर लेती है मिस्टर फिलॉटसन से, despite the fact that he is some twenty years her senior, कि वो लगभग 20 साल बड़ा उससे होता है सू ब्राइडहेड से। However, she soon regrets this because in addition of being in love with Jude, she is horrified by the notion of sex with her husband.
वो अपने डिसीजन से आ, को रिग्रेट करती है, उस पर पश्चाताप करती है, क्योंकि वो जूड से क्या करती थी, प्यार करती थी, और वो इस बात से बहुत हॉरिफाइड है that she will have sex with her new husband who is twenty years senior to her. वो उससे बीस साल बड़ा है। Sue soon ask Phillotson for permission to leave him for Jude, और वो फिलॉटसन को से परमिशन लेती है कि वो उसे छोड़ दे और वो जाके जूड से मिल ले, विच ही ग्रांट्स, और फिलॉटसन इस चीज़ के लिए मान जाता है। Once he realizes how unwilling she is to fulfill what he believes are her marital duties to him. जब फिलॉटसन को पता चलता है कि वो मैरिटल ड्यूटीज़ को नहीं निभा सकती उसके साथ में, तो वो इस चीज़ के लिए एग्री हो जाता है, उसे जाने देता है। Because of this scandal, the fact Phillotson willingly allows his wife to leave for another man, Phillotson has to give up his career as a schoolmaster, और उसे खुद का भी जो स्कूल मास्टर का उसका बिजनेस था या उसका उसकी जॉब थी वो भी छोड़नी पड़ती है। Sue and Jude spend some time living together without any sexual relationship. जो जूड और स्यू है वो विदाउट सेक्सुअल रिलेशनशिप के साथ में रहते हैं। This is because of Sue's dislike both of sex and institution of marriage, क्योंकि जो स्यू है वो दोनों चीज़ों को पसंद नहीं करती है। So she doesn't like marriage and sexual relationship. Soon after Arabella reappears having fled with Australian husband. अब जो एरेबेला है वो दोबारा वापस आ जाती है, वो अपने ऑस्ट्रेलियन हस्बैंड को उसने छोड़ दिया है। Who managed a hotel in Sydney and this complicates matter. और जब एरेबेला वापस आ जाती है तो इससे जो मैटर है वो और कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। Arabella and Jude divorce and she legally marries her bigamous husband and Sue also Sue also is divorced. यहाँ पे एरेबेला और एरेबेला और जूड भी डाइवोर्स कर लेते हैं, स्यू भी अब डाइवोर्स कर चुकी है। However, following this, Arabella reveals that she had a child of Jude's, कि वो बाद में बताती है एरेबेला कि उसका एक बच्चा जो है वो जूड के साथ में है। Eight months after they separated and subsequently sent this child to his father, और बाद में उस बच्चे को जूड के पास में भेज देती है। He is named Jude and nicknamed little father, father time. उसका नाम भी क्या है, उसका नाम भी जूड ही रखा जाता है और उसको जो नाम दिया जाता है वो लिटिल फादर टाइम दिया जाता है। इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। Because of his intense seriousness and lack of humour, वो लैक ऑफ ह्यूमर उस बच्चे के अंदर होता है, इसलिए उसे ये नाम दिया जाता है। Jude eventually convinces Sue to sleep with him, और जो जूड है वो बाद में स्यू को कन्विंस कर लेता है अपने साथ सोने के लिए। And over the years they have two children together and accept a third, expect a third. और कुछ सालों में उनके दो बच्चे होते हैं और वो तीसरे बच्चे के लिए एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं। But Jude and Sue are serious socially ostracized for living together unmarried. लेकिन उन्हें सोशली जो है उन्हें ऑस्ट्रसाइज किया जाता है, ठीक है, उनके साथ बुरा व्यवहार किया जाता है क्योंकि वो बिना शादी के साथ रह रहे होते हैं, specially after the children are born, और जब कि उनके दो बच्चे हो चुके होते हैं। Jude employers dismisses, dismiss him because of the illicit relationship and the family is forced into nomadic lifestyle. अब जो जूड है वो बिल्कुल उसको उसके एम्प्लॉयर भी डिसमिस कर लेते हैं क्योंकि उसकी जो इलिसिट बुरी रिलेशनशिप है, अवैध जो रिलेशनशिप है उसकी वजह से। The family is forced into forced into a nomadic lifestyle, और उसे एक नोमेडिक जो घुमक्कड़ लाइफ स्टाइल है उसमें आना पड़ता है। Moving from town to town across Wessex seeking employment and housing before eventually returning to Christminster. वो अब घूमता है जगह जगह और उसको एम्प्लॉयमेंट की ज़रूरत है और हाउसिंग की ज़रूरत है, वो वापस क्रिस्टमिनिस्टर आ जाता है। Their socially troubled boy little Father Time comes to believe that he and his half sibling are the source of family woes. और जो उसके बच, उसका जो बच्चा है लिटिल फादर टाइम जिसका नाम है, वो सोचता है कि वो और उसके जो हाफ सिबलिंग है ये सभी जो हैं वो फैमिली के दुख का कारण है। The morning after their arrival in Christminster he murders Sue's two children and kills himself by hanging. तो वो खुद क्या करता है, दोनों बच्चों को अपने भाइयों को मार देता है और खुद भी आ, फांसी पर लटक जाता है। He leaves behind a note, और उसमें लिखा रहता है कि done because we are too many. उसे ये वो ये लिखकर उस नोट में रखता है कि क्योंकि मैंने ये सब किया क्योंकि हम बहुत ज़्यादा थे। And shortly thereafter Sue has a miscarriage, उसे मिसकैरेज होता है। Besides herself with grief and blaming herself for little father's time action, Sue turns to a church that she has rebelled against and uh, comes to believe that the children's death were divine retribution for her relationship with Jude. अब वो ये मानती है कि जो भी मेरे साथ हुआ वो जूड के साथ में जो इलिसिट रिलेशनशिप थी, अवैध रिलेशनशिप थी, उसकी वजह से हुआ। Although horrified at the thought of resuming her marriage with Philoston, she becomes convinced that for religious reasons she should never have left him. अब वो सोचती है कि उसे फिलोस्टन के साथ चला जाना चाहिए क्योंकि उसने, और वो रिग्रेट भी करती है कि उसे उसे कहीं नहीं छोड़ना चाहिए। जो फिलॉटसन उसका पिछला हस्बैंड है। Arabella discovers Sue's feelings and informs Phillotson who soon proposes they remarry. अब जो एरेबेला है उसको स्यू की फीलिंग्स के बारे में पता चलता है और वो फिलॉटसन को ये बात बता देती है। फिलॉटसन उसे फिर से प्रपोज कर लेता है। This result in Sue leaving Jude once again for Phillotson and she punishes herself by allowing herself sex with her husband. Jude is devastated and remarries Arabella after she plies him with alcohol to once again trick him into marriage. और यहाँ पर क्या होता है कि आ, फिर से जो जूड है वो स्यू जो है वो जूड को छोड़ देती है, फिलॉटसन के साथ चली जाती है and she allow herself sex with her husband and with that वो ये ये करने के साथ ये सोचती है कि उसे इस बात की पनिशमेंट मिल चुकी है। और जो एरेबेला है वो अल्कोहल किसको देती है, जूड को देती है और उससे फिर से मैरिज कर लेती है। After one final desperate visit to Sue is freezing weather, Jude becomes seriously ill and dies within the year in Christminster, thwarted in the ambition to achieve fame in his studies as well as in his love. यहाँ पे जो जूड है उसकी डेथ हो जाती है जब वो बीमार होता है और वो इस एम्बिशन के साथ मरता है कि वो कभी फेम अचीव करेगा अपनी स्टडीज़ में या अपने लव में। It is revealed that Sue has grown staid and worn with Phillotson. Arabella fails to mourn Jude's passing, instead setting the stage to ensnare his next suitor. और उसके बाद वो एरेबेला जो है वो रोती नहीं है, वो अपने नेक्स्ट सूटर के लिए तैयार हो जाती है, मीन्स वो नेक्स्ट मैरिज के लिए तैयार है। The events of Jude the Obscure over 19 years period. यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि जो भी ये सब होता है 19 साल में होता है। But no dates are specifically given in the novel, लेकिन कोई भी उसमें डेट्स नहीं दी गई है। Aged 11 at the beginning of the novel by the time of Jude seems much older than older than his 30 years. वो ऐसा लगता है कि वो 30 साल का हो चुका है क्योंकि उसने जो डिसअपॉइंटमेंट्स और ग्रीफ, जो दुख उसने टोटल लाइफ में झेले थे उसकी वजह से। It would seem that his burdens exceeded his sheer ability to survive, much less to triumph. अब अगला जो वर्क है वो है आपका डेस्परेट रेमेडीज। इसकी स्टोरी देखते हैं। Desperate Remedies in the second novel by Thomas Hardy, albeit the first to be publish. यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि वैसे लिखी जाने वाली जो है वो तो है आपकी सेकेंड नॉवल, बट अगर हम पब्लिकेशन डेट देखें तो वो ये फर्स्ट नॉवल है। It was released anonymously by Tinsley Brothers. जो है टिंसले ब्रदर्स ने इसे अनोनिमसली, इसमें नाम नहीं है किसी राइटर का, पब्लिश किया था 1871 में। समरी के बारे में बात करें, Desperate Remedies a young woman Cytherea Gray, जो इसकी कैरेक्टर है वो है आपकी Cytherea Gray, is forced by poverty to accept a post of ladies maid to the eccentric Miss Aldclyffe. तो इसमें जो दूसरे कैरेक्टर है वो है मिस एल्डक्लिफ। तो यहाँ पे सिंथेरिया ग्रे एक मेड की तरह काम करती है। The woman whom her father had loved but had been unable to marry. Cytherea, Cytherea loves a young architect Edward Springrove. अब एक नया कैरेक्टर यहाँ पे है, आप लोग लिस्ट बनाते चलिए। Edward Springrove, but Miss Aldclyffe's machinations, the discovery that Edward is already engaged to a woman whom he does not love. उसकी जो शादी, उसकी जो एंगेजमेंट हुई है वो एक ऐसी वुमेन से हुई है जिससे वो प्यार नहीं करता है। And the urgent need to support a sick brother drives Cytherea to accept the hand of Ennis Manston. अब जो है सिथेरिया का क्या है, एक ब्रदर है जिसको उसे केयर करनी है, तो इसलिए उसे एनिस मैंस्टन का हाथ एक्सेप्ट करना पड़ता है। मिस एटक्लिफ्स एलिजिमेट सन, और जो ये है जो मैंस्टन है वो एटक्लिफ का एलिजिटिमेट, एलिजिटिमेट सन है, मीन्स अवैध संतान है। Whose first wife is believed to have perished in a fire. However, their marriage is almost immediately nullified when it emerges that his first wife had left him, left the inn before it caught fire. और उनकी जो मैरिज होती है वो बाद में नलीफाई हो जाती है, ख़त्म हो जाती है, मानी नहीं जाती, क्योंकि उसको पता चलता है कि उसकी जो वाइफ थी वो ऑलरेडी वहाँ से भाग चुकी थी। ओके, जो इलिजिटिमेट सन था उसकी जो वाइफ थी उसको ये मान के चला गया कि वो एक बार जब होटल में आग लगती है तो मर गई थी, लेकिन अचानक से जो है ये पता चलता है कि वो मरी नहीं थी, वो होटल से भाग गई थी। Manston's wife apparently returns to live with him. अब जो मैंस्टन की वाइफ है वो फिर वापस आ जाती है उसके पास। But Cytherea, her brother, the local reporter and Edward come to suspect that the woman claiming to be Mrs Manston is an impostor. अब उसे पता चलता है कि जो वुमेन वहाँ पर आई है जिसने मिसेस मैंस्टन आपको, आपको बताया है वो एक इम्पोस्टर है, रियल नहीं है।
It emerges that Manston killed his wife in an argument that after she left the inn. और इसमें पता चलता है कि जो मेंस्टन है उसने अपनी वाइफ को मार दिया था। Okay, and had brought in the impostor to prevent his being prosecuted for murder. और फिर उसने उस इम्पोस्टर को वहाँ पर ले आया था, वो उस औरत को वहाँ पर ले आया था क्योंकि वो जो लेडी थी वो उसको बचा सकती थी मर्डर के केस से। As the argument had been heard but not seen by the by a poacher Now, who suspected Manston of murder and had planned to go to the police if his wife did not turn up alive. अब जो वो पोचर था वहाँ पे जिसने पूरी उनका जो झगड़ा था मेंस्टन और उसकी वाइफ का जो झगड़ा था उसे सुना था, तो वो पुलिस के पास जाने वाला था अगर मेंस्टन की वाइफ अलाइव नहीं होती है। तो जो मेंस्टन है उसने एक गेम खेला और उसने क्या किया, जो इम्पोस्टर है उसको अपनी वाइफ बनाकर ले आया। In the novel's climax, Manston attempts to kidnap Cytherea and flee, but he is stopped by Edward. Uh, जो लास्ट है वो मेंस्टन क्या कर रहा होता है, साइथेरिया को किडनैप कर रहा होता है, वहाँ से भागने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन एडवर्ड उसको पकड़ लेता है। He later commits a suicide in his cell. और जो मेंस्टन है वो लास्ट में सुसाइड कर देता है। साइथेरिया और एडवर्ड जो है वो दोनों शादी कर लेते हैं। तो इसमें आप फिर से दो तीन चीज़ें और ऑलरेडी होपफुली आप लोगों ने नोट कर ली होगी। Let's talk about next novel. Under the Greenwood Tree, a rural painting of the Dutch school. तो ये आपको क्या करना है, इसे फिर से आपको नोट डाउन करना है। Under the Greenwood Tree, a rural painting of Dutch school is a novel by the English writer Thomas Hardy. Thomas Hardy की वर्क है ये, तो हम ऑलरेडी देख रहे हैं। अनोनिमसली उन्होंने ये भी वर्क जो था पिछली वर्क की तरह, जूड द ऑब्स्क्योर की तरह, और बाद में जो वर्क था उसकी तरह ये पब्लिश हुई थी 1872 में। ये वर्क आपके अनोनिमसली उन्होंने पब्लिश किए थे। It was Hardy second publish novel. अब ये अच्छा, आप लोगों को एक डाउट हो रहा होगा कि ये अनोनिमसली क्यों पब्लिश होती थी कई सारी नॉवेल्स। एक्चुअली जब इस तरह से कोई भी सेक्सुअल कोई भी बात आ, उस टाइम पे सोसाइटी में किया जाता था तो वो एक तरह से आ, हम कह सकते हैं कि अच्छा नहीं माना जाता था। ऑलराइट, ये जो फेथ है, क्रिश्चियन जो फेथ है, ऑलराइट, अगर हम क्रिश्चियनिटी में देखें, क्रिश्चियन फेथ में देखें तो जो आ, कई सारी चीज़ें थी आ, उस टाइम पर I don't know कि अब क्या है, लेकिन उस टाइम पर जो थी तो इस तरह की जो रिलेशनशिप होती थी, इलिसिट रिलेशनशिप वगैरह होती थी, इनके बारे में बात करना भी क्या नहीं होता था, अलाउड नहीं होता था। इसलिए जो Thomas Hardy या जो राइटर्स होते थे वो थोड़े से डरे होते थे कि कहीं उन पर किसी बात का ये, अ, इम्पैक्ट ना आ जाए, इसलिए वो अपने वर्क्स को यूजुअली क्या करते थे, अनोनिमसली पब्लिश करते थे। ये इसके पीछे फैक्ट है। Alright, now let's go, go ahead. It was Hardy's second published novel, ये सेकंड पब्लिश नॉवल है, and the first of what was to become the series of Wessex novel. और ये क्या था कि ये फर्स्ट नॉवल है जो कि वेसेक्स नॉवल में फर्स्ट नॉवल है। ध्यान रखिए कि जो under the green wood tree है वेसेक्स नॉवल में फर्स्ट नॉवल है, बाकी नॉवेल्स उसके बाद आई हैं। Critics recognize it as an important precursor of the later tragic works, setting the scene for the Wessex that author would return to again and again. तो यहाँ पर ऑथर ने जो वेसेक्स अपना सेट किया था, वेसेक्स नॉवेल्स बोला जाता है, एक प्लेस है वेसेक्स, ऑलराइट। तो उस वेसेक्स नॉवल, अ, को बार-बार उस प्लेस को फिर राइटर लेके आता है अपने वर्क्स में। Hardy himself called the story of Mellstock Quire and its West Gallery musician a very true picture at first hand of the personage, ways and, uh, customs which were common among such orchestra, orchestral bodies in the village of the 1850s. तो उन्होंने जो Mellstock Squire and West Gallery musician थी, उन्होंने इसको अ फेरी ट्रू पिक्चर कहा था। समरी के बारे में देखते हैं, कैरेक्टर्स को देख लेते हैं। इसमें कैरेक्टर्स आप देख सकते हैं कि रेड में मैंने आप लोगों को कैरेक्टर्स करके दिए हैं। Alright, so you can do this. The novel follows the activities of a group of West Gallery musicians, the Mellstock Parish Choir, one of whom, Dick Dewey, becomes romantically entangled with the comely new village school mistress Fanny Day. जो स्टोरी है वो है West Gallery musician, okay, the Mellstock Parish Choir के बारे में, इन दोनों के बारे में है। उसमें एक आदमी है वो है डिक ड्यूवी, जो कि फैनी डे के साथ में रोमांटिकली इंटेंगल्ड हो जाता है। और ये कौन है फैनी डे? ये एक स्कूल मिस्ट्रेस है। The novel opens with the fiddlers and singers of the choir, including Dick. तो ये नॉवल ओपन होती है फिडलर्स और सिंगर्स जो हैं उनके साथ में, वहीं पर इंट्रोडक्शन होता है डिक का। His father Reuben Dewey, और उसका फादर जो है उसका नाम है Reuben Dewey. The grandfather William Dewey, और उसका जो ग्रैंडफादर है डिक का वो है William Dewey. Making the rounds in Mellstock village on Christmas Eve. Christmas Eve में वो मेलस्टॉक विलेज पर घूम रहे हैं।
When the little band plays at the school house, young Dick falls for Fancy at first sight. अब जैसे ही जो बैंड है उनका आ, संगीत का ग्रुप है वो आ, अपना सॉन्ग गा रहे हैं गा रहा है और जो डिक है वो फैनी को देखता है और वो उससे प्यार करना शुरू कर देता है। Dick smitten seeks to insinuate himself into her life and affections. वो स्मिटन है, स्मिटन मीन्स होता है लविंग समवन डीपली, बहुत ज़्यादा डीपली किसी को प्यार करना। But Fancy's beauty has gained her other suitors including Shinner, a rich farmer. अब एक और है शिनर, वो क्योंकि फैंसी जो है वो बहुत खूबसूरत है तो उसको एक सिनर जो है वो रिच है, इसलिए वो भी एक उसको वो भी प्यार करता है। And Mister Meebold the new vicar at the parish church, और जो मेबॉल्ड है वो एक विकर है, मीन्स एक बहुत अच्छी पोजीशन पे है। तो मेबॉल्ड हो गया, शिनर हो गया, ये क्या है अब डिक के क्या हो गए, राइवल हो गए, क्योंकि ये सभी क्या चाहते हैं, फैनी को चाहते हैं। अब जो शिनर है वो बहुत रिच है। Meebold informs the choir that he intends Fancy, an accomplished organist, to replace their traditional gallery singing and string accompaniment to Sunday services. अब जो मेबोल्ड है वो चाहता है कि जो फैनी है उनके साथ काम करे। रूबन डूवी जो फादर था, the rest of the band visit the rectory to negotiate but reluctantly give away the vicar's wishes, और जो विकर की जो विश है उसको मान लेते हैं। Dick seems to win Fancy's heart, जो फैंसी है उसका दिल जीत लेता है Dick, and two becomes secretly engaged when he told, they both get uh, secretly engaged when he is told, जब उसे ये बात बताई जाती है। Fancy's father is initially opposed, जब फैंसी का जो फादर है वो इस चीज़ को अपोज करता है, अपोज करता है but changes his mind when as a consequence Fanny stops eating and her health deteriorates. Fancy जो है वो खाना पीना छोड़ देती है तो फैंसी के फादर मान जाते हैं। Some months later after Fancy's first Sunday service at as organist, जो ऑर्गेनिस्ट वो बन जाती है, Meebold unexpectedly proposes marriage and promises Fancy a life of relative affluence. अब जो मेबोल्ड है, जो विकर है वहाँ का, वो पहले से पसंद करता है फैंसी को, तो और उसे पता नहीं है कि ये सीक्रेटली उसकी एंगेजमेंट हो चुकी है।
वो उसको प्रपोज कर देता है और उसे कहता है कि मीन्स, uh, लाइफ उसकी क्या होगी, रिलेटिव अफ्लुएंस रहेगी, बहुत ज़्यादा उसके पास पैसा रहेगा। Rackled by guilt and temptation she accepts, और वो गिल्ट और टेम्पटेशन लालच में आकर, आ, जो उसका प्रपोजल है उसे एक्सेप्ट कर लेती है। The next day however at a chance meeting with Dick, Maybole learns that Fancy is in fact already spoken for. Maybole writes a letter admonishing her to be honest with Dick and, uh, withdraw her commitment to him if she intend meant what she had accepting Maybole. यहाँ पर, uh, जब मेबोल्ड को, uh, पता चलती है ये बात कि वो डिक के साथ में ऑलरेडी, अ, उसका, उसकी एंगेजमेंट हो चुकी है, तो उसके लिए एक राइटर, अ, वो एक, अ, लेटर लिखता है। Maybole writes her a letter, उसे बोलता है कि उसे ऑनेस्ट होना चाहिए डिक के साथ में और वो विड्रॉ कर ले जो उसका कमिटमेंट है किसके साथ में, मेबोल्ड के साथ में। अब फैंसी जो है वो इसे कंसिडर कर देती है। Fancy on, uh, reconsideration withdraws her consent to marry Maybole and ask him to keep her initial acceptance forever a secret. अब वो मेबोल्ड को कहती है कि आ, आप क्या करना कि जो मैंने एक्सेप्ट किया था प्रपोजल को हो शादी के लिए, उसे हमेशा एक सीक्रेट रखना। Maybole again urges her to be honest with Dick about the episode, और, अ, मेबोल्ड कहता है कि तुम ये बात डिक को भी ज़रूर बता देना। The final chapter is a joyful and humorous portrait of Reuben, William and the rest of the Mellstock rustics, uh, as they celebrate Dick and Fancy's wedding day. अब सभी लोग क्या हैं, लास्ट में फाइनल, फाइनल चैप्टर में ये दिखाया जाता है कि सभी ह्यूमरस हैं, बहुत अच्छे से वहाँ पर, अ, हैं और सभी सेलिब्रेट कर रहे हैं जो डिक है और फैंसी के जो वेडिंग है उसको सभी सेलिब्रेट कर रहे हैं। The novel concludes after the ceremony with Dick telling Fancy that they their happiness must due to their being such full confidence between them. He says that they will have no secret from each other, no secret at all. और लास्ट में वो ये कहते हैं कि हमारे बीच में कोई सीक्रेट नहीं होना चाहिए। Fancy replies none from today, और वो कहती है आज के बाद, and changing this subject, uh, subject things of a secret she would never tell, और वो, uh, सब्जेक्ट को चेंज कर देती है ये कहकर, और वो उसको वो सीक्रेट नहीं बताती जो उसने पहले मेबोल्ड को, uh, शादी के लिए हाँ कही थी। इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स के बारे में बात करते हैं।
Dick Dewey, a young member of Mellstock Choir, in love with Fancy, uh, Fancy Day, और वो फैंसी डे के साथ में प्यार करता है, जैसा हमने देखा था। फैंसी डे एक टीचर है विलेज स्कूल में। मिस्टर मेबोल्ड जो है न्यू विकर है मेलस्टॉक का। रॉबर्ट पेनी है one of the choir of boot and shoe maker of by profession. Reuben Dewey Dick's father, Dick का फादर है, एक ट्रेंटर है, कैरियर है and de facto leader of a spokesman for the Mellstock Quire का एक स्पोक्समैन है। William Dewey Dick's grandfather. Geoffrey Day Fancy's father, game keeper and steward at one of the Earl of Wessex and outlying estate. जिसके बाद है जो फाइनल है वो है आपका शिनर, जिसके बारे में हमने बात की थी। फ्रेडरिक शिनर जो है वो एक रिच फार्मर है, कहाँ पे, किस विलेज में, मेलस्टॉक विलेज में। ये पूछा जा सकता है कि जैसे मेलस्टॉक विलेज किस वर्क में था। Okay, Dick's rival in the courtship of Fancy. A pair of blue eyes. A Pair of Blue Eyes is a novel by Thomas Hardy published in seventeen, uh, eighteen seventy-three, 1873 में पब्लिश हुई थी। सीरियलाइज्ड जो हुई थी वो सितंबर 72 में हुई थी और 73 में इसको एंड, uh, जुलाई 1873 जो पब्लिश हुई थी फाइनली वो 73 में हुई थी। It was Hardy's third published novel, ये थर्ड पब्लिश नॉवल है। The first not published anonymously and upon its first publication. और जो ये अगर हम बात करें कि a pair of blue eyes ये थर्ड है और Thomas Hardy ने अपने नाम के साथ पब्लिश की थी, तो ये आपकी फर्स्ट नॉवल है, ओके, जिसमें उन्होंने अपना नाम मेंशन किया था। अब समरी के बारे में बात करते हैं। The book describes the love triangle of young women Alfred Swancourt and her two suitor from very different background. तो यहाँ पे जो पहला जो कैरेक्टर है आप लोगों को लिस्ट में लिखना है वो है Alfred Swancourt and her two suitor from very different backgrounds. Stephen Smith is a socially inferior but ambiguous young man who adores her with whom she shares a country backyard. तो अब एक दूसरा है, कौन है, स्टीफन स्मिथ, सोशली इंफीरियर है। Okay, next is Henry Knight is the respectable established older man who represent London society. और जो हेनरी नाइट है वो लंदन सोसाइटी को क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है। Although the two are friends, दोनों के दोनों क्या है, फ्रेंड्स हैं। Knight is not aware of Smith's previous liaison with Elfride. और जो नाइट है उसको, हेनरी नाइट जो है उसको नहीं पता कि जो स्मिथ है वो ऑलरेडी किससे मिला है, एल्फ्रेड स्वानकोट से। Elfride finds herself caught in a battle with her heart. अब जो एल्फ्रेड है वो अपने हार्ट के साथ में बैटल पे है क्योंकि उसके पास दो सूटर हैं, her mind and the expectation of those around her, her parents and society. Okay, उसका जो बैटल है, हार्ट का जो बैटल है, सोचने का जो बैटल है, वो इसलिए है कि वो अपनी एक्सपेक्टेशन और अपने पेरेंट्स और सोसाइटी के एक्सपेक्टेशन के बीच में फंसी है। When Alfred's father finds that his guest and candidates for his daughter's hand architect's assistant Stephen Smith, the son of the mason, he immediately orders him to leave. जब उसे पता चलता है कि स्टीफन स्मिथ भी आ, उस लड़की का हाथ मांगने वाला है प्रोटैगनिस्ट का, तो उसको वहाँ से जाने को कह देता है। Knight who is relative of Elfride's step mother, जो नाइट है वो किसका रिलेटिव है? एल्फ्रेड्स स्टेप मदर का। जो एल्फ्रेड है उसकी स्टेप मदर का वो रिलेटिव है। Is later on point on seeking to marry Alfred but ultimately rejects her when he learns she had been previously courted. जब उसे पता चलता है कि उसे पहले भी उसने किसी के साथ में हाँ कही है तो वो फिर मना कर देता है उससे शादी करने के लिए। Alfred out of desperation marries a third man, Lord Luxellian. अब जो एल्फ्रेड है वो क्या करती है, एक उन दोनों को रिजेक्ट कर देती है और किसी थर्ड आदमी से शादी कर लेती है। उस थर्ड आदमी का नाम क्या है? Lord Luxellian. The conclusion finds both suitors travelling together to Elfride, both intent on claiming her hand. अब दोनों के दोनों फिर वापस आते हैं, उसके जो सूटर थे, और दोनों उसका हाथ क्लेम करते हैं, मीन्स उससे शादी करना चाहते हैं। Neither knowing either that she already is married. अब वो दोनों को पता ही नहीं होता कि उसकी शादी लॉर्ड लुक्सविलियन से हो चुकी है। That they are accompanying her corpse and coffin as they arrival. उन्हें नहीं पता होता कि वो ऑलरेडी मैरिड है और they are accompanying her corpse and coffin as they arrival, की जब वो वहाँ पर पहुँचेंगे तो अगर means for them that is a death body. Now let's talk about characters. First जो है वो कैरेक्टर आपकी है Alfred Swancourt. The heroine is both extremely attractive and emotionally emotionally uh, naive, a Victorian Miranda, and वो बहुत नाइव uh, है और वो एक विक्टोरियन uh, जो हम कह सकते हैं, सोसाइटी को रिप्रेजेंट करती है, वुमेन सोसाइटी को रिप्रेजेंट करती है। Stephen Smith, first suitor, also has this child, uh, childish innocence and she loves him because he is so docile and gentle. जो स्टीफन स्मिथ है उसे वो क्यों प्यार करती है? क्योंकि वो बहुत ही इनोसेंस, इनोसेंट है। Okay, Henry Knight, Henry Knight क्या है, जो सेकंड सूटर है, इज मोर डोमिनेंटली मैस्कुलिन, ये बहुत ज़्यादा मैस्कुलिन, आ, है और डोमिनेंट भी है। With the expectation of Alfred's spiritual and physically virginity, वो चाहता है कि जो एल्फ्रेड है वो फिजिकली और स्पिरिचुअली वर्जिन हो। Far from the madding crowd, this is again, um, got published in 1874. आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर उनका फर्स्ट मेजर लिटरेरी सक्सेस थी and, uh, it was, uh, it came in monthly serial as Cornhill magazine. And Thomas Hardy's, uh, this novel is the first to be set in Thomas Hardy's Wessex in a rural southwest England. It deals in themes of love, honor, betrayal against the backdrop of the seemingly idyllic और कम्युनिटी जो विक्टोरियन इंग्लैंड की है उसे ये शो करता है। It describes the life and relationship of Bathsheba's Everdene with her lonely, uh, neighbor William Boldwick. यहाँ पे जो रिलेशनशिप, uh, दिखाई गई है वो बातशेबा की दिखाई गई है अपने लोनली, uh, जो नेबर है उसका विलियम बोल्डविक, बोल्डविड वो बातशेबा के साथ रिलेशनशिप है। The faithful shepherds Gabriel Oak and the thriftless soldier Sergeant Roe, तो इतनों के साथ उसकी रिलेशनशिप होती है थ्री के साथ में। Uh, on publication, critical notice were plentiful and mostly positive. Hardy revisited the text extensively for the 1895 ed-, edition and made further changes in 91 edition. उसमें उन्होंने चेंजेस भी किए थे। ये जो समरी है थोड़ा सा लंबी है इसलिए हम इसको थोड़ा शॉर्ट में देखने की कोशिश करेंगे। जो यहाँ पर गैब्रियल ओक है वो गैब्रियल ओक है आपका एक शेफर्ड, ऑलराइट, और वो कर लेता है, वो प्रपोज करता है किसको, बातशेबा को। पहले वो प्यार में है बातशेबा के, लेकिन बातशेबा को जब, आ, वो एक दूसरे को प्यार करते हैं, लेकिन बातशेबा क्या कर लेती है, रिफ्यूज़ कर लेती है उसके इस प्रपोजल को शादी करने के लिए, क्योंकि वो इंडिपेंडेंट रहना चाहती है। ऑलराइट, कुछ टाइम के बाद वो आ, चली जाती है आ, अपने नेक्स्ट प्लेस पे, वो है आपका वेदर वेदरबरी। और यहाँ पर जो सर्कमस्टांसेस हैं वो बहुत तेज़ी से चेंज होते हैं। जो गैब्रियल के जितना जितनी भी भेड़ हैं, एक शीप डॉग है, वो उसके सारी भेड़ों को एक चट्टान की तरफ ले जाता है। जो गैब्रियल है उसकी सारी जो भेड़ें हैं वो चली जाती हैं, मर जाती हैं और वो पेनीलेस हो जाता है, वो बिल्कुल ही बहुत ज़्यादा वो गरीब हो चुका है। अब वो चाहता है कि उसे कुछ एम्प्लॉयमेंट मिले। वो इधर उधर जाता है कैस्टर ब्रिज में और जगह पर वेदर्सबरी में, बट होता ये है कि वहाँ भी वो जब फार्म में जाता है तो वहाँ भी उसे एक जॉब मिलती है, पर पूरे फार्म में आग लग जाती है। और वहाँ पर जब वो उस फार्म को बचाता है तो वहाँ पर वो जब उस ओनर से बात करता है, ओनर से बात करता है कि जॉब के लिए, तो वो अपना फेस जब हटाती है तो बाद में पता चलता है कि अच्छा वो कौन है, बातशेबा ही होती है। And she has recently inherited her uncle's estate, और उसे सारा पैसा मिला हुआ है जो उसका अंकल है, और वो अब बहुत ही वेल्दी है। वो अनकंफर्टेबल तो फील करती है बट उसे अपने पास रख लेती है। जो ये नॉवल है इसे अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है। तो यहाँ पर जो फर्स्ट पार्ट है वो है बाथशेबा's वैलेंटाइन टू बोल्डवुड। बाथशेबा को वहाँ एक नया एडमायरर मिल जाता है, उसका नाम है विलियम बोल्डवुड। विलियम बोल्डवुड जो है वो अभी चालीस साल का है, लेकिन वो बहुत अमीर है। वो उसके बाद उसे एक लेटर भेजता है वैलेंटाइन के डे के दिन और उसे प्रपोज कर लेता है मैरिज के लिए। लेकिन और वो इस ऑफ़र को एक्सेप्ट कर देती है। क्यों? क्योंकि वो चाहती है कि जो ये आदमी है वो एलिजिबल, मोस्ट एलिजिबल बैचलर है डिस्ट्रिक्ट में। लेकिन जो बातशेबा है वो उसको कोई भी डेफिनेट आंसर नहीं देती है। जब वो उसको डेफिनेट आंसर नहीं देती है, गैब्रियल उस उसे इस बात के लिए भी डांटता है कि उसे थोड़ा थॉटफुल होना चाहिए और वो उसको डिसमिस कर देती है। उसके बाद जो बातशेबा की जितनी भेड़ें हैं वो मरना शुरू हो जाती है और जो इसका क्योर है वो सिर्फ गैब्रियल जानता है। वो गैब्रियल से नहीं मिलना चाहती है, लेकिन उसकी अब मजबूरी है वो और उससे हेल्प के लिए कहती है। और she offers him back his job and their relation friendship is restored, और वो दोनों के दोनों फिर से दोस्त बन जाते हैं।
जो नेक्स्ट पार्ट है वो है आपका सार्जेंट ट्रॉय के नाम से, और जो सार्जेंट ट्रॉय है वो एक्चुअल में नाम है किसी का। अब वो सार्जेंट ट्रॉय वापस आ जाता है कहाँ पर, विदरबरी में, जहाँ पर कि क्या है वो भी नेटिव है कहाँ का, विदरबरी में। वो आ जाता है वहाँ पर, वो बातशेबा से मिलता है और बातशेबा को दिखाता है अपनी स्वॉर्डमैनशिप, तलवार चला के दिखाता है। वो बहुत इंप्रेस हो जाती है, उससे शादी करना चाहती है। गैब्रियल जो है उसे ये बात पता चलती है, वो कहती है कि इससे बेटर तुम्हें बोल्डवुड से शादी कर लेनी चाहिए। बोल्डवुड को ये बात पता चलती है, वो अग्रेसिव हो जाता है, किसके लिए, ट्रॉय के लिए, और उसे कहता है कि यहाँ तुम्हें दोबारा नहीं आना है। बाद में जो बोल्डवुड है वो अपने राइवल को बहुत सारा पैसा उसे ब्राइब करने की कोशिश करता है कि जिससे कि वो बातशेबा को क्या करे, छोड़ दे। ऑलराइट, तो ट्रॉय पहले तो प्रिटेंड करता है कि वो इस ऑफ़र को लेगा, लेकिन बाद में वो बताता है कि वो तो ऑलरेडी मैरिड है। इस बात से बोल्डवुड गुस्सा हो जाता है, वहाँ से चला जाता है। बोल्डवुड जो बातशेबा है वो बाद में उसे पता चलता है कि उसका जो नया हस्बैंड है वो एक इम्प्रूवेंट है, वो गैम्बलिंग में इंटरेस्ट रखता है और फार्मिंग में नहीं रखता है। Worse she begin to suspect he does not love her, और उसे बाद में पता चलता है कि वो उससे प्यार भी नहीं करता है। यहाँ पर जो बातशेबा है उसे एक स्टोरी और पता चलती है कि जो ट्रॉय है एक्चुअल में वो किसी और को प्यार करता था, और वो कौन थी, वो थी फैनी रॉबिन। फैनी रॉबिन उससे शादी करती है और शादी करना चाहती है, लेकिन जिस दिन उनकी शादी होती है उस दिन वो चली जाती है किसी गलत चर्च में चली जाती है। अब इस बात से ट्रॉय जो है वो बिल्कुल ह्यूमिलिएटेड फील करता है और वो शादी के लिए मना कर देता है। लेकिन कुछ टाइम बाद पता चलता है कि जो फैनी है वो ट्रॉय के बच्चे की माँ बनने वाली है। उसके बाद हम आते हैं फैनी रॉबिन की स्टोरी में फिर से, जो अगला पार्ट है। इस पार्ट में ये दिखाया जाता है कि जो ट्रॉय एंड बातशेबा दोनों हैं वो दोनों के दोनों फैनी को रास्ते में देखते हैं। रास्ते में वो बिल्कुल डेस्टिट्यूट है, डेस्टिट्यूट बिल्कुल दुखी स्थिति में है और वो कैस्टब्रिज वर्क हाउस जाना चाहती है। ट्रॉय उसकी मदद करता है, उसको पैसा देता है और उसे कहता है कि कुछ दिनों में मैं तुम्हें फिर से पैसा दूंगा। लेकिन वो जब वहाँ पर पहुँचती है अपनी जगह पर, वो मर जाती है, दोनों के दोनों मर जाते हैं। मदर और जो चाइल्ड हैं then placed in a coffin and sent home Witherbury for interment.
जो गैब्रियल है वो टॉरी ट्रॉय की रिलेशनशिप जानता था किसके साथ, फैनी के साथ में, और वो इस जो चाइल्ड का जो, जो बच्चे की एग्जिस्टेंस है उसे छुपाना चाहता है। बातशिबा उसे अपने पास ले आती है, जैसे उसे लगता है कि जो सर्वेंट है उसकी देखभाल उसे करनी चाहिए, उसके बच्चे की देखभाल करनी चाहिए। एक दूसरी जो उसकी सर्वेंट है उसका नाम है लेडी, वो इस र्यूमर को फैलाती है। उसके बाद जो ट्रॉय है वो आ जाता है Casterbridge, where he had gone to keep his appointment with Fanny, जहाँ उसने बोला होता है कि वो फैनी से मिलेगा, लेकिन क्या होता है कि जो वो फैनी है उससे वो मिल नहीं पाता। ट्रॉय जो है उसने कहा होता है कि वो कैस्टरब्रिज में फैनी से मिलेगा, लेकिन वो फैनी से नहीं मिल पाता। जब वो फेल हो जाता है तो वहाँ पर वो कॉप से मिलता है, उसकी मीन्स डेड बॉडी से मिलता है, और बातशिबा से गुस्से में कहता है कि ये जो वुमेन थी वो मेरे लिए तुमसे हमेशा मीन्स इसकी इम्पोर्टेंस तुमसे ज़्यादा थी, हमेशा रहेगी, आ, हमेशा रहेगी। उसके बाद वो सारा सारा पैसा जो है वो मार्बल टूम स्टॉम पे खर्च कर देता है, और उसके बाद इसके बाद जब वो पैसा खर्च कर देता है तो वो आ, समुद्र में जाता है, सी में जाता है, एक स्ट्रॉन्ग करंट आता है और उसे बहाकर ले जाता है, लेकिन उसे बचा लिया जाता है। He does not return home however, लेकिन वो उसके बाद घर वापस नहीं आता है। नेक्स्ट जो पार्ट है वो है ट्रॉय रिटर्न, मीन्स जहाँ पे ट्रॉय वापस आता है। ट्रॉय सिक्स मंथ के बाद आता है, ओके, लेकिन उससे पहले जो बोल्डवुड था वो बातशिबा के पास में आता है, उससे आ, शादी करना चाहता है, लेकिन जो बातशिबा है वो सिक्स मंथ का उसे टाइम देती है कि सिक्स मंथ में वो शादी कर लेती है। अब जो ट्रॉय है वो बिल्कुल गरीब हो चुका है, और लेकिन वो वहाँ पर वापस आता है और अपनी वाइफ और पोजीशन वापस लेना चाहता है। जब वो विदरबरी में आता है सिक्स मंथ के बाद, तो वहाँ पर बोल्डविड अपने हाउस में होता है जहाँ पर कि पार्टी चल रही होती है, क्योंकि बातशिबा ने हाँ कर दी है। जब ट्रॉय वापस आता है उनके जहाँ पर पार्टी हो रही होती है, वो बातशिबा को ऑर्डर देता है कि उसके साथ चले। जब वहाँ पर वो मना कर देती है तो उसका हाथ पकड़कर खींचता है, वो वो चिल्लाती है और इसमें जो बॉल्डविड है वो ट्रॉय को शूट कर देता है। उसके बाद उसे कन्विक्ट किया जाता है मर्डर के लिए और उसे फांसी की सज़ा हो जाती है, लेकिन उसे बाद में मर्सी के तहत उसे छोड़ दिया जाता है। बातशेबा जो है वो अपने हस्बैंड को बरी करती है, same grave as Fanny Robin and their child, और तीनों को एक ही जगह दफना दिया जाता है।
गैब्रियल ट्राई ट्राइफेंट, तो ट्रिम्फेंट, तो यहाँ पर क्या होता है कि जो गैब्रियल है वो आ, वही वहाँ पर उसका सूटर बचा हुआ है। तो जो बातशेबा है वो उसके पास जाती है और फाइनली उसे शादी कर लेती है। जो बातशेबा है वो उसके पास अब वो एडमिट कर लेती है कि वही उसका गैब्रियल जो है उसका बेस्ट जो फ्रेंड था, उसको उसने हमेशा हेल्प की थी। वो उसके पास जाता है, पहले वो मना करता है लेकिन लास्ट में वो एक्सेप्ट कर लेती है और दोनों के दोनों हैप्पीली चुपचाप वहाँ पर शादी कर लेते हैं। The novel is set on Egdon Heath. जो नेक्स्ट हमारी नॉवल है वो है आपकी the return of the native. ये जो वर्क है ये आपका एगडन हीथ में सेट है, तो ये प्लेस आपको याद रखना है जो एगडन हीथ है। ये एक fictional barren moor in Wessex, ये भी वेसेक्स नॉवल है, in southern south western England में है। इसका जो native, the native of the title is Clym Yeobright और ये इसका प्रोटैगनिस्ट है, who has return to the area to become a school master. वो वापस क्लिम योब्राइट स्कूल मास्टर बनने आया हुआ है। After a successful but in his opinion shallow career as a jeweller in Paris. He and his cousin Thomasin exemplify the traditional way of life, while Thomasin's husband Damon Waldev and Clym's wife Eustacia Y long for the excitement of city life. तो यहाँ पर जो कैरेक्टर्स हैं वो आप लोग देख सकते हैं। आ, उनकी जो कजिन है वो है आपकी थॉमसिन, और traditional way of exemplify the traditional way of life. और जो थॉमसिन का हस्बैंड है Damon Waldev and Clym's Yeobright's wife Eustacia Y, वो एक्साइटमेंट ऑफ सिटी लाइफ को एग्जाम्पलीफाई करते हैं। Disappointed that Clym is content to remain on the heath, वो डिसअपॉइंटेड है यूस्टेशिया से। यूस्टेशिया जानती है कि जो क्लिम है वो यहीं रहना चाहता है, हीथ में ही रहना चाहता है। Wilful and passionate rekindles her affair with the reckless Damon, वो डेमन के साथ में रिलेशनशिप में चली जाती है। उसके बाद आपका जो लास्ट है वो ये है कि after a series of coincidence Eustacia comes to believe that she is responsible for the death of Clym's mother. और यूस्टेसिया को लगता है कि वो क्लिम्स की जो मदर है उसकी डेथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है। Convinced that fate has doomed her to cause other pains, Eustacia flees and is drowned by accident और इंटेंट, ये बात हमें नहीं पता। Damon drowns trying to save her, और जो डेमन है वो भी वहाँ मर जाता है डूब कर। तो ये आपको याद होना चाहिए कि वो किस तरह से आ, उनकी डेथ हुई थी, क्योंकि ये पूछा जाता है। So with that we end the end this session, और आप लोगों ने पूरे कैरेक्टर्स, पूरे स्टोरी लाइन आप लोगों ने नोट कर ली होगी। So see you in next video. Good luck for your exams.